प्राइट फ्यूचर की ओर से परिचै करियर्ज की जानकारी के लिए हमारी नई विडियो सीरीज इस विडियो सीरीज में हम आपको बताएंगे अलग-अलग करियर्ज के बारे में कई एक्सपर्ट के साथ बातचीब के द्वारा, तरहतरह की इंफॉमेशन के साथ ताकि जो करियर आपको पसंद है, उसके बारे में आप ज्यादा से ज्यादा जान सकें परिचय, फोटोग्रफी के करियर का, इस सीरीज में हमने तीन वीडियोस बनाए हैं, दो एक्सपर्ट फोटोग्रफर्स के साथ ये है वीडियो वन जिसमें फोटोग्रफर मनमीद भट्टी बात कर रही हैं ब्राइट फ्यूचर की मुनज़र शेक के साथ ब्राइट फ्यूचर की परिचे वीडियो सीरीज में आपका स्वागत है इस वीडियो में हम आपको अलग-अलग कर्यास के बारे में जानकारी देंगे क्योंकि जानकारी है तो दुनिया हमारी है आज की इस वीडियो में हम फोटोग्रफी के कर्यार के बारे में बात करेंगे हमारे साथ आज की एक सपर्ट है पोटोग्रफर मनमीद भट्टी जी तो चलिए उन्हीं से पूछते हैं उनके बारे में So मैंने मेरा करियर अल्मोस्ट बीस पाईस साल पहले शुरू किया था मैंने एक कमर्शिलाथ का कॉलेज जॉइन किया था प्रफिजी इंस्टीूर फप्लाइदाथ तब तो पांक साल का कॉस्ट था आज वहां पर डिजाइनिंग, अड़िताइजिंग, प्रिंटिंग, टाइपोग्रिफी फोटोग्रिफी एक पार्ट था, एक सब्जेक था जो हम स्पेशलाइजेशन कर सकते थे तो कॉलिज के बाद मैंने एक फोटोग्रफर को एक साल और तो तब असिस्ट करते हुए मुझे एक जॉब का चांस मिला था जहां में एक फिल्म की स्टिल्स कर सकती थे और सिंस्ट वो जॉब मिल रहा था तो मैं मिस्नी करना चाती थी और उसके बाद से मैंगजीम्स और अबर्टाइजिंग के लिए शूट किया और बस ऐसे ही चलता रहा लेकिन अगर कोई मेरे जैसा मुझे अगर फोटोग्रफी करने है मान लो तो मुझे क्या कोर्स या ट्रेनिंग सबसे पहले करना होगा या पिर मैं साइंस पेकल्टी की हूँ या कॉमर्स क्या मैं फुटोग्रफी में अपना करियर बना सकते हूँ आइधिंग फोटोग्रफी के लिए सबसे पहले तो एक इंट्रेस्ट चाहिए और कोई भी लाइन स्टार्ट करने से पहले आपको एक इंट्रेस्ट होना जी है कि हाँ यह मैं करना चाती हूँ ठोड़ा टेकनिकल knowledge important है, camera usage, settings, वो सब, तो उन सब चीज़ों के लिए एक कोस कर लो तो अच्छा है, दो फोटोग्रफी एक ऐसा सब्जेक्ट है, जो आप कुछ नहीं भी करो तो खुद से भी कर सकते हो, बट यह कि डेफिनिटली अगर आप कोई कोस करो तो थोड़ा एजी हो जाता है, क्रियेटिविटी आप में से आप से आनी होती है, तो जितना आप वो करेंगे, उतनी आपकी क्रियेटिविटी एक्स्पैंड होगी, असिस्ट करने से मुझे भी बहुत पता चला, छोटी-छोटी चीज़ें जो कोई सिखाता नहीं है, पर आप देख के सीखते हो, इवन छोटी चीज़ें जिसे बिलिंग कैसे करूं, शूट पर क्या-क्या छोटी रिक्वार्मेंट होती हैं, टाइम पर खाना भी आना चाहिए, क्रू किये, तो यह जो फोटोग्रफी छोड़के बाकी और सारी चीज़ें, और फिर एसिस्ट करना एक और पर एक खुद का डेवल्मेंट करना, कि बहुत सारे ओनलाइन कोर्स भी हैं, छोटे-छोटे आप ट्राय कर सकते हैं, मैं बहुत सारे वीडियो देखती थी, इवन फोटोशॉ आप कैसे यूज कर सकते हैं, एक जो छोटी माइनर टेखनीक्स हैं, जो फोड़ा टाइम लगा के सीखते हैं, हम विद एक्स्पिरियंस, विद प्राक्तिस, और ट्राइंग आउट, कई सारी एकडमी और इंस्टिट्यूट्स भी हैं, जो कुछ तो काफी एक्स्टेंसिव क करती हैं, बहुत सारी नई चीजे सिखाती हैं, और कुछ बहुत बहुत बेसिक सिखाती हैं, तो वो आपर डेपेंड करता है, आप कितना टाइम स्पैन करना चाहते हैं, या कितने पैसे स्पैन करना चाहते हैं, तो माम, जैसे आपने बताया कि ये कोर्स होता है, तो जैसे म मैंने प्लाइदाट्स किया था तो वो तब पान साल का था अभी चार्ट साल का हो गया है वो सिरफ फोटोग्रफी नहीं था और बहुत चीज़ें भी थी बडाइ धिंग जनरली और इंग माक्सिम्म तू यह के कोसे हैं तो अगर और भी इंस्टिट्टीट्ट पी एक और करती है तो इसका लगभग के कितना खर्चा आता होगा I think around 2-3 lakhs है आजकल digital camera का ही investment है otherwise कोई film role और वो सब तो नहीं जरूरत तो वो एक time पे काफी खर्चा होता था बट अभी I think even अगर आप camera भी ना लो आप एक अच्छा phone ले लो उसका camera ही यूज करके आप काफी photography कर सकते है yeah and आजकल इतने apps है editing apps जो आपका जो final result है आप कहाई नी सकोगे कि मैंने DSLR से लिया है या फोन से लिया है यह एक बहुत benefit है at least आज जो हमारी technology है कि हम बहुत कम spend करके भी कितना कुछ कर सकते हैं आपने ऐसा बताया कि online भी courses available है तो क्या यह online courses करने के बाद मैं certificate download कर सकते हैं तो I don't know अगर सब लोग certificate देते हैं तो मुझे लगता है photography ले certificate की अच्छली जरूरत नहीं है जो आपका काम है आपको उस basis पे ही you know कोई job देगा Okay, एक बार हमने course पतम कर लिया, ठीक है फिर मुझे किस तरह की job opportunities में लेग लेग लिए तो एक तो है कि हम में यह understanding चाहिए कि जो photography है वो एक बहुत visual medium है and जो हमारा idea है मन में वो हम कैसे एक visual की तरह दिखा सकते हैं यह कुछ general के examples में दिखाऊंगी यहां एक तो है कि travel photography आजकल Instagram जैसे apps के साथ आप blogs कर सकते हैं आजकल travel pictures काफी demand में है then advertising है so advertising काफी अच्छा paying line है because advertising में काफी responsibility भी है क्यूंकि आपके clients काफी पैसा invest करते हैं एक दिन की shoot में you know काफी team है लोगों की जो एक shoot पे काम करते हैं models है makeup artist है stylist है and plus आपको एक brief follow करना है आप आपकी मनमर्जी से नहीं कर सकते हाँ मुझे तो यह दिल कर रहा है करने के लिए मैं ऐसे shoot कर लूँ आपका visual appealing भी होना चाहिए striking होना चाहिए and plus वो message across आना चाहिए फिर fashion अगर एक designer किस तरह अपने कपडे लोगों के सामने लाएगा is photography से beauty इतनी cosmetics हैं आज कर उन सब को beauty shoot की जरूरत है अपना product दिखाने के लिए अपने looks दिखाने के लिए Bollywood इतनी बड़ी industry है आज के time पे उनका जो publicity shoot है उसमें काफी still photography लगती है फिर food photography है आज कल तो इतने लोग chefs अपनी चीजें बनाके काफी sell करते हैं तो finally customer तक तो उनकी pictures ही पहुंचती हैं तो वो एक बहुत important medium है उनके लिए product photography हमेशा से ही रहा है काफी important कुछ सालों से एक trend है बच्चों की shoot करने का baby shoot जो abroad काफी सालों से कर रहे थे बट इंडिया में पिछले कुछ सालों से काफी pick-up हुआ है काफी interesting है क्यूंकि बच्चों के साथ shoot करके आपको कुछ नो कुछ unexpected मिलता है तो photojournalism actually एक बहुत important medium है because सारी दुनिया की खबरें तो हमें ऐसे ही मिलेंगी ये एक tough job भी है because photographers इतने dangerous locations पर जाके भी काम करते हैं interiors and architecture आजकर काफी pick-up हुआ है because interiors एक बहुत अच्छे level पर जा चुका है कि लोगों के वो अपनी spaces, design spaces बहुत माइने रखता है आजकर तो उस्की photography भी बहुत important हुगे है automobile shoot पी थोड़ी specialized है हर कोई नहीं कर सकता क्योंकि एक इतना बड़ा metallic object आपको shoot करना है और इतना reflective तो वो भी एक कला है तो एक बहुत important शीव है कि हमें अपना एक style डेवलप करना ब़गों चाहते हैं कि हम एक ही style shoot करें तो जब वो काफी established हो जाते हैं तो एक बड़का style काफी फेमिस हो जाता है जैसे इंडिया में रगुराइ इतने फेमिस फोटोग्रफर है उन्होंने मज़ॉरिटी ब्लाक इन वाइट शूट किया है Steve McCurry बहुत फेमिस फोटोग्रफर नशूज जग्राफिकली उन्होंने बहुत शूट किया है, उनकी पिक्चिर्स इतनी कैप्टिवेटिंग है, कालर्फुल है, एक सर्टेन एमोशन भी काप्चर कर लेते हैं, वो यह अन्होंने बीबीज को शूट करना शुरू किया था, इनोंने भी एक अलग ट्रेंड सेट कर या कि उसके पहले लोग अब प्रिंटिंग है, वो भी एक अलग आट है, अभी तो हम यह तोने इंग, कॉंटरास्ट इसब फोटोशॉप पे कर लेते हैं, इस तर्फे पे प्रिंट करते थे तो वो सब प्रिंटिंग में मैंनेज करते थे, बार्क रूम में, जब हम स्टार्ट कर रहे हैं अपना कर प्रिंटिंग का तो अमारा पॉर्ट फोलियो ही सब कुछ है, वह हमें काम देगा, हमें साटिस्फाक्शन देगा, हमारी क्रेटिविटी दिस्प्ले होगी, आप जाए सौपिक्टर शूट करो, बार्ट उसमें से आप अपका बेस्ट वर्क सिलेक्ट करके आपका पॉर्फ प्रिंटिंग कर देखने के लिए अपका पॉर्ट वर्क सिलेक्ट कर देखने के लिए और फितोग्रफर को उनका काम जो है अलग लोगों तक पहुंचना चाहिए, जो उनके प्रोस्पेक्टिव क्लाइन्स हैं, तो वेबसाइट बहुत इंपोर्टन थै, आजकर इस्ट प या फेस्बुक पेज कर लिजी, जो कि एकुली वर्क करता है, तो सोशल मीडिया इस बहुत ही इजी, रीचबल, काफी एफेक्टिव है, और एक और है कि बसाइट इस आप नेट वर्क कीजिए, लोगों से मिलिये, जहां जहां नहीं नहीं लोगों से मिलेंगे, अपना काम दिखाएंगे, तो उससे भी बहुत फरक पड़ता है, अच्छी स्टार्टिंग में थोडी महिनत है, पर नथिंग लगों से बहुत पोर्टफोलियो, मुझे लगता है कि हर फील्ड में चलेंगे होते ही, और आपके साथ भी बहुत सारे चलेंगे होंगे, मैं चाहती हूँ तो ऐसे उन चलेंगे के आप बात करें, हमने बता है आप कैसे उनका सामना किये हूँ So I think challenge, to mostly अगर कहो तो advertising में है, कि client एक brief देता है कि मुझे ऐसी फोटोस चाहिए तो आपको creatively, technically वो वो काउट करना है So normally मैं कोई भी shoot, अगर करूँ चाहिए वो छोटी हो या बड़ी हो, तो मैं बहुत प्लान करके जाती हूँ मैं इतना detail work करती हूँ कि, even अगर lunch time है, वो भी मैं fit-in करती हूँ कि, client को lunch भी time पे चाहिए, models को भी time पे lunch मिल जाना चाहिए, नहीं तो वो आगे काम कैसे करेंगे challenges आते ही हैं, कोई ना कोई कभी client का last minute कोई requirement आजाता है, या अगर कुछ प्रपै किया हो, बड़ क्लाइन के मन में कुछ और था तो वो उमको वैसे चाहिए, तो वो पार्ट फ़ गेम है, and but I think preparation बहुत help करता है, अब टाइम नहीं वेस कर सकते शूट के, एक मेरा बहुत इं and हमने काशिद गए थे शूट करने के लिए, basically बीच पे करना था, and जो हमारा coordinator था वो last minute तक नहीं आया था, तो मैंने दो दिन रेकी की, फिस सब मॉदल्स जो बच्चे हैं रात को ग्यारां बारां बजे तक पहंचे वहां पर, उन सब को रूम्स में ठहराया, like उनको उनको शूट किया सारा दिन, फिर बच्चों का खाना पीना भी बीच में देखना था, and सारा दिन बच्चों को संभालना, उनके परेंस को भी संभालना, तीन दिन कंटिनेर्सली सुबा से रात तक शूट करना, और बैस है कि जब तक शूट चल रही है, आप में वो एनरजी है, तक शूट के बाद आती जब बिलकुल खतम हो जाएगी, तब ही हगता है कि हां काफी पांच दिन से लाइक, बेंसली देना है, तो पर काम करने के वाक्त वो एक्साइटमें भी रहती है, तो वो एनरजी आई जाती है, तो एनरजी आई जाती है, जाहोँगी कि आप एक और प्राक्टिसिंग, कोई रिक्वार्में नहीं हो, तो आप अपनी क्रियेटिविटी पे वर्क करते रहें, वो बहुत इंपॉर्टन है, आपकी अंडरस्टैनिंग कितनी बढ़ती है, चाहे हो लाइट हो, चाहे प्रॉप्स हो, चाहे कुछ छोटी डीटेलिंग हो, तो यह तो अगर वो सब का नॉलेज हो, तो हमारा जो एंड पोटोग्राफ है या इमेज है, उसका जो स्टैंडर्ड हम काफी रेस कर सकते हैं, कोई नहीं देखता कि आप ते एक घंटा लगाया या दस घंटे लगाया, वो फोटो पोटो परफेक्ट होने चाहे है, तो एंड होता है सारा दिन शूट करके आओ, तो इतना मज़ा है होता है, कि होता है, हाई कल विश ये शूट दुबारा कर सके है, थैंक यू सो मच, आपके इस जानकारी से हमारे उन यंग्स्टेस को बहुत फायदा होगा, जो फोटोग्रफर बनना चाहते हैं, सो ब्राइट फ्यू विडियो के लिंक अभी आएंगे, उन पर क्लिक करना ना भूलें, इस विडियो को पूरी तरह बनाया है, ब्राइट फ्यूचर की मार्केटिंग और कम्यूनिकेशन टीम ने शुभ आरंप फांडेशन के साथ, ब्राइट फ्यूचर युवाओं को अपने करियर और अपनी जिन्दगी के बारे में सही निर्णे लेने के लिए तैयार करता है, इस तैयारी में शामिल हैं उनकी लाइफ स्किल्स बढ़ाना, करियर का विकास, सलाहकार दिलाना, इंटरंशिप्स और नौकरी के अफसर भी दिलाना, इन सब चीजों से ब्राइट फ्यूचर युवाओ के सपनों को फाइदेबंद रोजगार में बदलता है.